Hello friend, आप देख रहे हैं Wood workzk यूट्यूब चैनल। मेरा नाम है ज़हीर। मैं आज की video में लेकर आया हूँ shoes rack की fitting किस तरीके से लगाई जाती है। अगर आपको जैसे एक shoes rack बनाना तो उसको किस तरीके से बनाना चाहिए, shoes rack की जो fitting होती है तो उसका किस तरीके से लगाने का तरीका है, बनाने का तरीका, इसमें साइज़ तो रखना आपको किस तरीके से रखना चाहिए। जैसे कि आप देख रहे हैं तीन लेयर वाला जो तीन खाने वाला वो किस तरीके से बनाया जाता है, आप इसमें डिज़ाइन देख सकते हैं। अगर आपको जैसे ये बनाना है तो स्पेस किस तरीके से रखना चाहिए, जैसे जगह किस तरीके से बनानी चाहिए, आप देख सकते हैं इस video में। आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि पूरी video देखें, लास्ट तक आपको पता चलेगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन जरूर दबा दीजिए जिसमें नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। Video को प्रॉपर ध्यान से देखना, इसमें साइज़ के बारे में पूरी जानकारी आपको बताऊंगा किस तरीके से मूवमेंट करता है डोर, जैसे कि आपको बनाना ये देख रहे हैं, जैसे कि इसमें टेपर किस तरीके से इसको रखना चाहिए, कितना बना के रखना चाहिए ऊपर को उठाकर। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से एक स्ट्रेचर जो बनाया जाता है, बॉक्स बनाया जाता है, उसका साइज़ आपको जो रखना, आप देख रहे हैं जैसे कि आपको चारों साइड से अगर बॉर्डर बनाना सवा इंची या डेढ़ इंची मोटा तो इस तरीके से बना सकते हैं। जैसे कि हम इसमें बारह एम एम की प्लाई लगा रहे हैं, ये सही रहती है। और इसमें जैसे कि आपकी fitting लगेगी, वो fitting का साइज़ किस तरीके से लगेगा, जो इसके जो fitting का जो लॉक होते हैं वो किस तरीके से लगते हैं। ये देख रहे हैं इस तरीके से अपनी पट्टी लगानी है चारों तरफ से, आपको चार इंची चौड़ी या तीन इंची चौड़ी इस तरीके से लगा सकते हैं, जो अपनी बारह में मोटी होती है प्लाई की। ये देख रहे हैं fitting, जो fitting आती है इसकी इस प्रकार आती है, आप ले सकते हैं। इसमें जैसे कि डोरों की है ये fitting, इसमें जो लगाना आपको ये किस तरीके से लगाना चाहिए उसका लगाने का तरीका मैं इस video में आपको दिखाऊंगा। ये तीन जो अपने पार्ट वाले, जो तीन खाने वाला जो fitting है इसकी तीन खाने वाली है, इसमें देख रहे हैं जैसे कि इस साइडों के लोग हैं ये इस तरीके से लगेंगे और इसको लगाने का तरीका मैं दिखाऊंगा आपको किस तरीके से ये लगेंगे। और ये आप देख रहे हैं इसमें जैसे कि इसकी fitting है इसी के साथ आती है, जो अपने बॉक्स में एक जो खाने का एक साइज़ का आता है उस तरीके से ये आता है। आप देख रहे हैं नीचे से अगर आपको जैसे उठाकर लगाना तो पौने पाँच इंची हाइट पर लगाना नीचे से उठा के, और पीछे की साइड आपको जो करना है इस तरीके से कर सकते हैं, तीन इंची अपना हटा के पीछे को लगाना होता है। जैसे कि हमारे इसके डोर जो होते हैं वो अंदर की साइड से लगते हैं और अपने निशान आपको बराबर लगाने, गुनिया से लगाने। आप देख रहे हैं जैसे कि इसमें अंदर की साइड किस तरीके से ये त्रिशूल बिट से आपके जितने इसकी मोटाई है जैसे ये लोक लगाया जाएगा तो वो आपको ऐसे ही गलाना, ये देख रहे हैं इस तरीके से आपको ये गलाना। बॉक्स का जो साइज रखना है, जैसे हमारे बॉक्स बनाया जाता है गहराई में कितना बनाना चाहिए, कम से कम ग्यारह इंच ही रहता है इसका साइज़। अगर आप जैसे बनाते हो तो उसमें हाइट में आप स्पेस बढ़ा सकते हो, साइज बढ़ा सकते हो, उसका मैं साइज बताऊंगा आपको। ये देख रहे हैं जितनी इसकी मोटाई है लॉक की उतना ही इसको गलाना होता है, त्रिशूल बिट से आप गला सकते हैं। साइडों में आप इस तरीके से लगा सकते हैं पट्टी, जिसमें कि ये देख रहे हैं अपना इस तरीके से आपको ये ठोकना होता है, अंदर की साइड प्रॉपर बैठना चाहिए इसके अंदर। उसके बाद ये अपना टाइट किया जाता है, जैसे कि आप देख रहे हैं ये प्रॉपर टाइट होना चाहिए। अगर ये लूजिंग रहेगी तो आपकी fitting हिलेगी, क्योंकि इसी लॉक से आपका जो, जैसे कि आप देख रहे हैं यही लॉक इसको रोकेंगे, इसी पे ही मूवमेंट होगा आपका। ये किस तरीके से होगा आप देख रहे हैं इसमें। इसके बाद ये अपने ऊपर से एक लॉक लग जाता है, फिर इसमें स्क्रू टाइट हो जाता है। जो इसका स्क्रू आता है, पेच आता है, जो बोल्ट आता है, वो इसमें टाइट हो जाता है। ये आप देख रहे हैं इस तरीके से ऊपर से टाइट कर, करा जाएगा। इस तरीके से आप इसको टाइट कर सकते हैं। जैसे कि आपको साइज़ छोड़ना, मैंने आपको बताया ग्यारह इंची कम से कम साइज़ बॉक्स का रखा जाता है, ग्यारह इंची बारह इंची इस तरीके से साइज़ की गहराई रखी जाती है जो हमारे बॉक्स में बनाया जाता है। हाइट के हिसाब से आप पंद्रह इंची की हाइट में इसको चला सकते हैं। जैसे कि पंद्रह इंची है आपकी हाइट है, चौदह इंची है, उसमें भी चला सकते हैं हाइट में। कम से कम आपकी साइज़ है जो हमारा शूज़ का साइज़ होता है, जूतों का साइज़ होता है, उसके हिसाब से आप देख रहे हैं इसमें जैसे कि ये साइज़ है, जैसे इसमें सवा तैंतीस इंची तीन सौ होता है, तो उस तरीके से आप देख सकते हैं अपना साइज़ बना सकते हैं। तो इसके प्लाई का जो अपना डोर का साइज़ आपको रखना है उस तरीके से ही रखना। जैसे कि डोर हम बनाते हैं किस तरीके से मिलाना चाहिए, तो ग्रुप देना है तो आप ग्रुप इसमें साइडों से आप एक सूत के हिसाब से दे सकते हैं, जिसमें कि आपका तीन एम एम के आसपास रहता है। ये देख रहे हैं इसकी जो पत्ती का साइज़ है तैंतीस इंच है, सूत कम तैंतीस है, तो उस तरीके से जो पट्टी लगी जा, लगाई जाती है उसका साइज़ ले सकते हैं। जैसे मैं साइज़ इसमें नाप के दिखा रहा हूँ, इस तरीके से आपको साइज़ नापना, कितनी चौड़ाई में लगानी है। आप देख रहे हैं इसमें जैसे कि आपकी चौड़ाई जो पीछे की पट्टी है, जैसे कि आपके उससे आगे की है, तो उसका साइज़ अलग अलग हो जाता है। एक सौ साठ एम एम, जैसे कि आपका एक सौ तीस एम एम, एक सौ पैंतालीस एम एम, इस तरीके से इनके साइज़ होते हैं। आप देख रहे हैं जैसे कि मैं इसका साइज़ ले रहा हूँ वैसे ही आपको साइज़ लेना, जैसे कि आपका लगाना है तो साइज़ आपके जैसे कि इसमें Fitting है साइज़ उसी हिसाब से आपको नापना। इसमें आपकी जो पट्टी लगेंगी चार पट्टी लगेंगी और एक डोर का पाँच, यानी कि इसमें अपने पट्टियाँ लगाई जाती हैं। आप देख रहे हैं इसमें इसी तरीके से आपको बनाना है और आप इसी तरीके से लगा सकते हैं इसको। ये देख रहे हैं हमने अंदर से डोर का जो हमने मिला लिया था साइज, अब इसके अंदर से जो पत्ती है पत्तियों पर निशान ले लेंगे, वहीं पे स्क्रू टाइट कर देंगे। डोर जैसे आप मिलाते हो साइज अपने तरीके से मिला सकते हैं, जितना आपको गैप रखना है ये इसी के अंदर मूवमेंट होता है। जैसे आपने गेट का साइज छोड़ा, जो डोर होता है उसका साइज छोड़ा, उस तरीके से ये अपने अंदर घूमता है, तो इसमें आपको चाल उसी हिसाब से बना कर रखनी है जितना अपना ग्रुप देना चाहिए। कम से कम आपका तीन तीन एम एम का साइडों से ग्रुप देना चाहिए, क्योंकि ये अंदर की साइड ही घूमता है डोर और उसमें जगह प्रॉपर होनी चाहिए। पट्टी इसलिए लगाई जाती है कि अंदर कहीं पर अड़े नहीं। इस तरीके से आपको बनाना है। देख रहे हैं आप यहाँ पे जैसे कि हमारी Fitting है, Fitting है इसमें हम टाइट कर देंगे, इसमें आपको इस तरीके से अपना टाइट करना है Fitting. तो इस Fitting को खोल के इसमें टाइट करा जाएगा। और आप देख रहे हैं जैसे कि हमने इसे Fitting लगा ली थी, उसके बाद हमने साइज़ बनाया था, तो इस तरीके से निशान लगाने के लिए आपको पहले ही Fitting कसनी होती है, जो साइडों के अपनी साइडों की Fitting होती है, तो इस तरीके से आपको टाइट करनी है। उसके बाद अपने डोर में टाइट करी जाएगी। जैसे कि टाइट में इसमें जितने स्क्रू की जगह है उतने ही स्क्रू आपको टाइट करने हैं। ये आपको पहले एक एक स्क्रू को टाइट करके देखना है, चला के देखना है, किसी तरीके से अगर इसमें ऊपर नीचे करना है तो उसको ऊपर नीचे कर सकते हैं। स्क्रू आपको खोल के दोबारा ही करने पड़ते हैं इस तरीके से, क्योंकि इसमें निशान आपको उसी हिसाब से ले रहा कि ऊपर नीचे करने की ज़रूरत नहीं पड़े, सही तरीके से आपको नाप लेना, सही तरीके से आपको इसको मेजरमेंट करके लगाना है। इसमें इन चीज़ों को ध्यान रखना ज़रूर कि जैसे कि आपका साइज़ है, साइज़ के हिसाब से कितने साइज़ पे लगाना चाहिए, किस तरीके से आपको लगाना चाहिए, इन साइज़ों का ध्यान रखें। जैसे कि मैं लगा रहा हूँ वैसे ही आपको लगाना है। इस तरीके से आप एक आसानी से लगा सकते हैं। और video को प्रॉपर ध्यान से देखें, पूरी जानकारी ले में इसमें video में किस तरीके से लगाया जाता है, क्योंकि इसमें अगर थोड़ा बहुत उन्नीस बीस चलाओगे आप तो नहीं चलेगी Fitting. इस तरीके से आपको ये टाइट करना। उसके बाद अपने ये सेल्फ लगाए जाते हैं। जैसे कि देख रहे हैं ये हमारे जैसे कि इसमें जो फ्रंट है, फ्रंट का जो साइज़ कम से कम होना चाहिए आपका हाइट में चौदह इंची होना चाहिए।
जिसमें कि आपका डोर का जो साइज़ है ऊपर की साइड कम से कम जैसे कि डेढ़ दो इंची निकला हुआ था तो उससे कम से कम आपका दो इंची से ज़्यादा ही होना चाहिए ऊपर की तरफ। आप देख रहे हैं इसमें जैसे कि इसमें कम है क्योंकि इसमें हमने तीन खाने बना लिए, इसकी हाइट कम थी। और आपको बाहर के जो डोर लगाने वो H D M R board में नहीं लगाने, तो H D M R board में आपका वजन रहेगा तो वो नीचे गिरता रहेगा। इन चीज़ों को ध्यान जरूर रखें कि बाहर का जो डोर है वो कम से कम हल्का लगाएं, हल्के से हल्का। और अंदर के आप जो इसमें सेल्फ हैं जो पिलाई के लगा सकते हैं, एच डी एम आर में लगा सकते हैं, जो अपने बारह एम वाले होते हैं उनको आप लगा सकते हैं बाहर ही। बाहर का जो फ्रंट है वो फ्रंट का जो डोर है वो हल्का ही लगाना, आपको बोर्ड का लगाना, इस तरीके से आपको ये फिट करना है। ये देख रहे हैं जैसे कि हम इसमें पट्टी लगा रहे हैं, छः छः इंची की पट्टी है और पीछे की जैसे कि हमारी पाँच इंची होती है तो उसमें साइज अपने जैसे पट्टी का जैसे जिस हिसाब से हर Fitting का अलग आता है। अगर आपके पास जगह कम है, कहीं पे स्पेस कम है, तो उसमें आपको दो खाने वाला लगाना पड़ेगा Fitting, उस तरीके से अपनी Fitting लगा सकते हैं। जिसमें कि आपके पास आठ दस इंची जगह है, आठ इंची है, सात इंची है, तो उसके लिए दो खाने वाला जो अपनी Fitting है सोच rack की वो आती है, तो उसको भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जगह के हिसाब से अपनी जगह में किस तरीके से मूवमेंट करना है आपको, किस तरीके से आपको लगाना, कितने स्पेस की ज़रूरत है आपको, कितने इसमें आपके सैंडल आ जाते हैं। तो इसमें आप देख रहे हैं इसकी चौड़ाई जैसे कि हमारे तीन फुट का है, तो इसमें आपके तीन जोड़ी आराम से एक लाइन में आ जाते हैं। सोच अगर आपने जैसे रखना है तो इसमें जैसे कि गहराई के हिसाब से मैंने बताया, जैसे कि आपके जैसे बड़ा साइज़ है, जो साइज़ जूतों का जो साइज़ बड़ा होता है चप्पलों का, अगर उसका साइज़ बड़ा है तो उसकी हाइट आपको बढ़ानी पड़ेगी, तभी आपके इसमें आएंगे साइज़। अगर आपकी हाइट कम हो जाती है, दस ग्यारह इंची बारह इंची हाइट कम हो जाती है, तो उसमें आपके छोटा साइज़ आएगा, बड़ा साइज़ नहीं आ पाएगा। तो साइज़ का जो साइज़ है इसका साइज़ का ध्यान ज़रूर रखें कि किस तरीके से आपको साइज़ रखना है। जैसे कि आपका साइज़ कितने दस नंबर है, आठ नंबर है, छः नंबर है, कितने साइज़ के, उस तरीके से आपने साइज़ बढ़ाना आपको हाइट में, क्योंकि बनाते समय इन चीज़ों को ध्यान ज़रूर रखना आपको किस तरीके से साइज़ रखना चाहिए और हाइट किस तरीके से बढ़ानी चाहिए। जैसे कि आपके चप्पल का साइज़ जो अपना Shoes होते हैं उनका साइज़ बड़ा होता है तो उसकी हाइट आपको बढ़ानी होती है। इसके फ्रंट की जो फ्रंट होता है हमारा जो मत्था होता है, जो डोर बोला जाता है, उसकी हाइट आपको बढ़ानी पड़ेगी, तब आपका साइज़ प्रॉपर आ जाएगा। इसमें अगर आप छोटा रखते हो तो उसमें नहीं आ पाएगा। इस तरीके से आप देख रहे हैं जैसे कि ये घूमेगा तो इसमें आपको क्या करना पड़ेगा कि इसके जो आगे का फ्रंट होता है, फ्रंट में आपको टेपर देना होता है पैंतालीस, यानी कि आपका पैंतालीस डिग्री का टेपर देना आपको, कम से कम आपका टेपर मूवमेंट होना चाहिए जिसमें कि आपका ये घूमेगा। अगर आपके अठारह एम एम के फ्रंट के डोर है इसके, तो उसमें आपको टेपर देना पड़ेगा, तभी आपका ये घूमेगा। इसमें जो डोर है इसकी Fitting है उसमें आपकी घूमेगी। अगर आपका ग्रुप कम है तभी घूम पाएगी, अगर आपका ग्रुप ज़्यादा है तो उसमें आप अपनी मर्जी से घुमा सकते हैं। बाकी मेरा जो कहने का मतलब यही है कि आप साइज़ को ध्यान से रखें और उसका टेपर उस हिसाब से बनाएं कि जिसमें कि आपका डोर घूम सके आसानी से। इस तरीके से आपको इसको टाइट कर देने।
जैसे कि आपके इसमें खाने हैं, किस तरीके से आप देख रहे हैं, इसी तरीके से आपको पीछे आपकी एक पिलाई लग जाती है, जिसमें आपके इसमें Shoes नहीं गिरते नीचे, वहाँ नहीं निकलते। इसमें अच्छी तरीके से, सही तरीके से इसके अंदर सेट अपने सही तरीके से लग जाते हैं। जैसे कि हम देखते हैं कि जैसे सो, अपने शोरूम में जाते हैं तो उस तरह में उसमें Fitting होती है तो उस तरीके से इसमें सही तरीके से आपके स्पेस आपका स्पेस कम है तो वहाँ पे इसको यूज़ कर सकते हैं। आपके पास जगह नहीं बनी तो इसमें काफ़ी अपना स्पेस बन जाता है। जैसे कि आपने इसमें देखा पंद्रह इंची, बारह इंची की हाइट में आपके इसमें छः से अपने जैसे नौ जोड़ी तक Shoes आ जाते हैं एक ही खाने में। तो इस तरीके से अपना बना सकते हैं, आप देख रहे हैं। जैसे कि आपको साइज़ बढ़ाना, जैसे कि आपके ये नीचे देख रहे हैं, इसमें नीचे भी टेपर बनाना पड़ेगा आपको। हर डोर में आपका टेपर ही चलेगा इसमें, अगर आपकी Fitting इस तरीके से लगती है। बाकी दूसरी Fitting में जैसे कि आप नीचे कब्जे लगा लेते हो, शोकर लगा लेते हो, उसमें आपका ज़रूरत नहीं पड़ती है, Fitting लगा देते हो तो उसका आपका स्पेस की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो इसमें पट्टी जैसे लगाई जाती है तो उसमें सोकर आप चला सकते हैं। इसमें आप देख रहे हैं जैसे कि आपको बनाना है, जिस तरीके से बनाना, टेपर आपको देना ही पड़ेगा हर डोर के अंदर। अगर आपकी जैसे इसमें Fitting चलती है, जैसे कि इसमें नीचे का जो डोर हो जाता है तो उसमें टेपर देना पड़ता है, जैसे ऊपर आपका नहीं देना पड़ेगा, ऊपर की साइड तो चल जाएगा, नीचे की साइड में थोड़ा टेपर देना पड़ता है। नीचे वाला जो बीच का डोर्स होता है उससे नीचे होता है तो उसमें आपको टेपर देना ही पड़ता है। ये देख रहे हैं इस तरीके से आपको जैसे इसका रोक है, जैसे इसका साइड की कितने स्पेस पर रखना चाहिए, किस तरीके से लगाना चाहिए, तो इसमें लोग भी इसी के साथ आते हैं Fitting के साथ। आप देख रहे हैं जैसे कि आपका कितने स्पेस पर रोकना है, किस तरीके से रोकना है, वो फ्रंट जैसे आपका बाहर से बराबर आना चाहिए, उस तरीके से आपको इसको रोक लगानी होती है। तो इसके लोग जो आते हैं वो साथ में आते हैं, वही टाइट करने हैं आपको, अलग से नहीं लगाने, क्योंकि इसकी जगह के हिसाब से बनाया जाती है। जो Fitting के साथ जो भी लोग आता है वो साथ के हिसाब से जैसे Fitting के साथ ही बनते हैं, अलग से आप लगाते हो तो उसमें दिक्कत रहती है। तो ये देख रहे हैं इस तरीके से जैसे कि इसमें स्पेस है आपका, स्पेस के हिसाब से आपका मूवमेंट भी होगा ये, और उसमें दिक्कत नहीं होगी। इस तरीके से आप देख रहे हैं जैसे कि इसमें स्क्रू लगाने आपको कम से कम एक इंची का स्क्रू लगाना पड़ेगा आपको, पौने इंची का आपका छोटा रहेगा तो एक इंची का ही लगाना आपको स्क्रू, बड़ा से बड़ा लगाना। जैसे कि इसमें आपका बाहर की साइड में निकले इतना बड़ा भी नहीं लगाना, जैसे कि आपका साइड में निकल जाएगा तो उसमें फिर फ्रंट की माइका खराब हो जाती है। तो इस तरीके से ध्यान भी रखना आपको कि आपका कितने इसमें थिकनेस का लग सकता है। तो कम से कम अगर आपने सवा इंची टक्कर बना सकते हैं तो उसमें एक इंची का लगा सकते हैं। ये देख रहे हैं इस तरीके से आपको ये लगाना। आप देख रहे हैं जैसे कि आपको इस चलना चाहिए, किस तरीके से चलना चाहिए, तो उस तरीके से आपको ध्यान रखना कि आपका सही तरीके से चलना चाहिए, डोर अड़ना नहीं चाहिए कहीं पर भी। Fitting आपको गुनिया में लगानी है, अगर टेढ़ी लगाओगे आपका तो डोर अड़ेगा, वो दिक्कत करेगा, तो उससे कोई फ़ायदा नहीं है आपको Fitting लगाने का और इसका जैसे कि आपको बनाने का। तो हम आपको इसका ध्यान रखना कि किस साइज़ के हिसाब से रखना चाहिए, किस तरीके से बनाना चाहिए। जैसे आपने देखा इस तरीके से आपको लगाना, और सही तरीका यही था। आपको अगर इस, इस तरीके की कोई Fitting लगाते हो आप तो उसमें आपको साइज़ की जानकारी होनी चाहिए, किस तरीके से लगाना है, उसमें आपकी दिक्कत नहीं आनी चाहिए। उसका सही तरीके से मेजरमेंट करने का तरीका सही होना चाहिए, उसी तरीके से आप लगा सकते हो। एक fitting अगर आपको जैसे लगानी है तो इसमें इस प्रकार आप fitting लगा सकते हैं। इसमें मैं आपको दिखाऊंगा किस तरीके से ये मूवमेंट कर रहा है, किस तरीके से लगाई fitting. उसमें जैसे हमने सेल्फ लगाए हैं, वो सेल्फ के हिसाब से मैंने साइज भी बताया आपको किस तरीके से एक सेल्फ लगाना चाहिए, किस तरीके से आपको बनाना है। ये आप इस तरीके से बना सकते हैं। देख रहे हैं अपना ये fitting कहीं पर नहीं अड़ेगी। इस तरीके से आपको टाइट करना, जो इसके लोक होते हैं, साइड की रोक होती है, इसको लोक लोक भी बोला जाता है, रो, रोक भी बोली जाती है। तो इस तरीके से आपको ये फिट करना, ये देख रहे हैं इस तरीके से फिट हो गया है। और इसमें आपको पट्टी लगानी है, जैसे कि आपका गैप है, गैप को बंद करने के लिए कहीं पर अड़ना नहीं चाहिए, इस तरीके से ये सही तरीके से चलना चाहिए। ये देख रहे हैं हमने पूरी fitting लगा दी है। जैसे कि आप लगा रहे हैं इसमें तो इस तरीके से लगा सकते हैं। ये देख रहे हैं इसमें हमने हर सेल्फ में जो अपना ऊपर का जो फ्रंट है उसमें टेपर दिया है टक्कर पे, मैं दिखा देता हूँ आपको टेपर। इसमें ये देख सकते हैं इसमें हमने टेपर दिया, इससे ऊपर वाले में इसमें टेपर नहीं दिया और नीचे वाले में हमने टेपर दिया, जिसमें कि ये घूमेगा डोर आपका, तो उसमें टेपर देना ज़रूरी है, तभी आपकी fitting सही तरीके से चलेगी। और नीचे से जो आपको उठा कर लगाना है तो मैंने वो आपको साइज़ बताया था, उस तरीके से आपका पौने पाँच या चार, चार इंची से कम से कम ऊपर होना चाहिए। इसके बाद इस तरीके से नीचे से एक पट्टी लगानी होती है, ये टेपर में लगानी है आपको, जैसे कि आपका डोर अड़े नहीं खोलते टाइम पे। अगर आप सीधी लग, ये देख रहे हैं टेपर, इस तरीके से टेपर बनाना होता है। ये टेपर तभी आपका अगर लगेगा तो चलेगा, नहीं तो नहीं चलेगा डोर, उसमें दिक्कत रहेगी। फिर उसके बाद अपना बॉर्डर लगा सकते हैं अपने जैसे फ्रंट पे, अगर आपको जैसे टक्कर पर टेप लगाना है, इस तरीके से अपना बना सकते हैं। जैसे कि आपने देखा इसमें इस तरीके से बनाना आपको। उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छा लगा है। video अच्छा लगा तो video को लाइक करें और शेयर करें, ताकि औरों को भी नॉलेज मिलती रहे कि इस तरीके के video जैसे कि बनाने का मतलब यही होता है कि सबको नॉलेज मिलती रहे किस तरीके से एक वुडन वर्क का काम किया जाता है, सफाई से किस तरीके से किया जाता है, fitting किस तरीके से लगानी चाहिए। तो इस तरीके से एक fitting आसानी से आप लगा सकते हैं इस चैनल पे। और भी आपको नॉलेज नॉलेज वाली video मिलती रहेंगी। नेक्स्ट video में फिर मिलेंगे आपसे। आप अपना रखिए ख्याल। Thank you friend.